गंभीर के ये 12 लड़ाके लड़ेंगे KKR के लिए सबसे बड़ी लड़ाई। समझें SRH के खिलाफ कितने मजबूत हैं ये KKR के 12 लड़ाके। तो KKR वर्सेस SRH के बीच जो मुकाबला है क्वालिफायर वन का, वो तय करेगा कि पहली टीम फाइनल की कौन होगी। हालांकि जो हारेगा उसके लिए रास्ते बंद नहीं होंगे, क्योंकि वो क्वालिफायर टू खेलेंगे, वहां पर उनको एक मौका मिलेगा। अगर वो मुकाबला वो जीत जाएंगे तो वो भी फाइनल में पहुंच जाएंगे। यानी ये जो क्वालिफायर वन खेलेगा उसके पास दो दो चांस रहेंगे फाइनल में पहुंचने के लिए। लेकिन यहां पर दोनों ही टीमें एड़ी चोटी का जोर लगाने वाली हैं और भरसक प्रयास करना चाहेंगी कि पहले ही मुकाबले में वो जीत अर्जित करके फाइनल का टिकट बुक करा लें, दूसरे मुकाबले में वो कुछ भी नहीं छोड़ना चाहेंगे। बात करें कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए तो भैया उनके लिए समस्याएं हैं यहां पर, क्योंकि फिल साल्ट उनके जो सबसे बेहतरीन खिलाड़ी थे, जिन्होंने पावर प्ले के ओवरों में बड़े बड़े गेंदबाजों के छक्के इस संस्करण में छुड़ाए थे और ब्लेसिंग इन डिस्गाइज साबित हुए थे। जेसन रॉय की जगह इनको टीम में शामिल किया गया था, वो नेशनल ड्यूटी के कारण बाहर हो गए हैं। KKR टीम के लिए वो प्लेऑफ मुकाबला नहीं खेलते हुए दिखेंगे, यानी KKR टीम के प्लेइंग इलेवन में बदलाव तय है। गंभीर के पास सबसे बड़ा चुनौती यह है कि आखिरकार बतौर ओपनिंग कॉम्बिनेशन किसको खिलाएं। दो ऑप्शंस मौजूद हैं। उसके अलावा हम देखेंगे कौन से 12 लड़ाके होंगे जो SRH के खिलाफ बड़ी लड़ाई लड़ते हुए दिखेंगे और उनके अंदर कितनी मजबूती है, कितनी दम, कितने दम, कितना दमखम है कि वो SRH को मात दे सकते हैं अहमदाबाद के स्टेडियम में या नहीं। इन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे। और सबसे बड़ी बात कि भारतीय जो KKR टीम का प्लेइंग बारह है उसका ओपनिंग कॉम्बिनेशन क्या बनाने वाले हैं गंभीर, उस पर भी विचार विमर्श करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ फेसबुक पेज पे अगर आप वीडियो देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो, कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल दीजिएगा कि KKR फिल साल्ट की गैर मौजूदगी में तैयार है या नहीं है। आते हैं सबसे पहले स्क्वाड ब्रेकअप देख लेते हैं, क्योंकि इसी के आधार पर हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे कि बतौर ओपनर कितने खिलाड़ी मौजूद हैं और कौन सा बेस्ट सूटेबल कॉम्बिनेशन है जो गंभीर ट्राई कर सकते हैं। और पिछला मुकाबला जो टॉस पड़ा था लेकिन मुकाबला नहीं हो पाया, एक भी गेंद नहीं फेंकी जा सकी, उसके पर एक क्या प्लेइंग इलेवन में बदलाव गंभीर यहां पर करने वाले हैं। तो ये आपके स्क्रीन पर स्क्वाड ब्रेकअप है। अब आते हैं, चर्चा कर लेते हैं कि प्लेइंग इलेवन में बतौर ओपनर कौन-कौन खेलने वाला है और क्या-क्या कॉम्बिनेशंस मौजूद हैं और बारिश के कारण क्या घाटा हुआ है गौतम गंभीर को। तो सबसे पहले यहां पर अब फिल साल्ट नहीं है क्योंकि ये नेशनल ड्यूटी के लिए चले गए हैं, इंग्लैंड के सभी खिलाड़ी रवाना हो गए हैं। वहीं उसके विपरीत अगर हम SRH टीम को देखें तो उनके टीम में एक भी इंग्लैंड का खिलाड़ी नहीं है जिसके ऊपर वो निर्भर थे, यानी कि वो उतना घाटे में नहीं गए हैं जितनी KKR टीम को सेटबैक लगा, जितना KKR टीम घाटे में गई है, क्योंकि फिल सॉल्ट इस संस्करण के स्टार परफॉर्मर थे। SunilNarine के साथ बहुत ही बेहतरीन इन दोनों की जोड़ी बनी हुई थी। यहां पर अब ये स्पॉट भरना है, दो मौके थे, एक तो तेरह में, फिर उसके बाद उन्नीस में। ये दोनों मौकों पर भैया KKR चाहती तो दो ओपनर बल्लेबाज को खिलाकर ट्राई कर सकती थी कि कौन सा बेस्ट सूटेबल कॉम्बिनेशन रहेगा प्लेऑफ के लिए, लेकिन बारिश की भेंट दो के दोनों मुकाबले चढ़ गए। गुजरात टाइटंस के खिलाफ मुकाबला बारिश की भेंट चढ़ा, फिर आरआर के खिलाफ मुकाबला बारिश की भेंट चढ़ा, जिस कारण से गंभीर अपने कॉम्बिनेशंस को ट्राई नहीं कर पाए। बात करें सबसे बेस्ट सूटेबल कॉम्बिनेशन की, तो उनके पास रहमानुल्लाह गुरबाज बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज मौजूद हैं और लगभग इसी सूटेबल कॉम्बिनेशन के साथ गंभीर उतरने वाले हैं। लेकिन रहमानुल्लाह गुरबाज की बात करें तो भैया उनका जो हालिया प्रदर्शन है, आयरलैंड के खिलाफ पांच तीन और जीरो तीन T20 मुकाबले में बनाया है। आप समझ सकते हैं आयरलैंड टीम, उनका बल्ला नहीं बोला है। उसके अलावा अगर बात करें गुरबाज की, तो वो हिट और miss type of player है। प्लेऑफ में पूरे IPL 2024 का पहला मुकाबला खेलना उनके लिए बड़ा टास्क हो सकता है। एक विश्वसनीय खिलाड़ी वो नहीं है, तो क्या करेंगे गुरबाज, उनका बल्ला बोलेगा नहीं बोलेगा, ये गंभीर के ऊपर, गंभीर के पास सबसे बड़ा सवाल है। और प्लेऑफ में रिस्क लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, लेकिन सबसे बेहतर विकल्प यही जान पड़ते हैं, इन्हीं को खिलाया भी जाएगा। जो दूसरे विकल्प हैं वो क्या है कि वेंकटेश अय्यर को बतौर ओपनर खिलाया जाए। आपको भी पता है कि वेंकटेश अय्यर जब उभरे थे, वेंकटेश अय्यर के दम पर जब KKR फाइनल में पहुंची थी तो बतौर ओपनर ही वो खेले थे और बतौर ओपनर ही छाप छोड़े थे। और उसके बाद एक विदेशी खिलाड़ी कम करके ये श्रीकर भरत जो भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, इनको मिडिल ऑर्डर में कहीं स्लॉट कर सकते हैं, ये एक विकल्प है। हालांकि श्रीकर भरत का स्ट्राइक रेट इशू होता है, जिस कारण से यह विकल्प वो अपनाना नहीं चाहेंगे। अदरवाइज अगर श्रीकर भरत का स्ट्राइक रेट इशू नहीं होता है, श्रीकर भरत बहुत तेज गति से रन बनाने के लिए जाने जाते, तो सबसे बेस्ट कंडीशन इनके पास यही था कि वेंकटेश अय्यर को बतौर ओपनर बल्लेबाज ट्राई करते और श्रीकर भरत को कहीं भी मिडिल ऑर्डर में according to the match condition वो खिला सकते थे अगर तेज गति से श्रीकर भरत रन बनाते तो। लेकिन अब इनके पास सवाल यह है कि श्रीकर भरत स्लो खेलते हैं, मिडिल ऑर्डर अगर हम देखें तो वहां नीतीश राणा मौजूद हैं, वहां अन्य खिलाड़ी हैं shreyasiyer, फिर बात करें तो आंद्रे रसेल, RinkuSingh, रमनदीप सिंह, इन खिलाड़ियों की खुद पूरी बल्लेबाजी नहीं आती है। रिंकू सिंह खुद इतने बैटिंग डेप्थ का शिकार बने हुए हैं कि श्रीकर भरत को खिलाना शायद बेवकूफी हो जाएगी गंभीर द्वारा, तो वो रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ ही रिस्क लेंगे। लेकिन गुरबाज के साथ समस्या यह है कि पूरा IPL 2024 की बात करें तो एक भी मुकाबला वो नहीं खेले हुए हैं, डायरेक्ट प्लेऑफ में खेलेंगे। फिर उसके बाद जो उनका हालिया प्रदर्शन है अंतर्राष्ट्रीय cricket में वो बहुत बुरा है, तो ये बड़ा रिस्क है।
तो बतौर ओपनर गुरबाज ही खेलने वाले हैं, किसके साथ? सुनील नरेन के साथ। लेकिन ऑप्शन इनके पास मौजूद है, अगर गंभीर चाहे तो वो ऑप्शन भी ट्राई कर सकते हैं, वो according to the pitch condition समझेंगे, लेकिन गुरबाज और नरेन ही ओपन करने वाले हैं। तो ये ओपनर कॉम्बिनेशन हमने डिस्कस कर लिया कि कौन कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं और कौन कौन खेलता हुआ यहां पर दिखेगा। अब आ जाते हैं गेंदबाजी विभाग में। पिछले मुकाबले में जब shreyasiyer ने टॉस जीता था तो अनुकूल रॉय को खिलाया था, उनको लग रहा था कि पीछे यहां पर टर्न होगी, वहां पर चहल और अश्विन काफी कारगर साबित होते हैं। लेकिन इस मुकाबले की बात करें तो अहमदाबाद की पिच पर बहुत टर्न देखने को मिलता नहीं है, जिस कारण से अनुकूल रॉय को बाहर बैठाया जाएगा और आपको वैभव अरोड़ा अंदर आते हुए दिखेंगे। एक ये परिवर्तन होने वाला है, यानी कि अगर तेज गेंदबाजी विभाग देखें तो वैभव अरोड़ा, हर्षित राणा और मिचेल स्टार्क, ये तीन इनके पेसर होने वाले हैं और मिचेल स्टार्क धीरे धीरे रंगत में आते हुए दिख रहे हैं। हर्षित राणा इनके सबसे बेहतरीन फास्ट बॉलर इस संस्करण के रहे हैं और हर्षित राणा ने सरप्राइजिंगली सबको सरप्राइज किया है। बहुत बेहतरीन इनका गेंदबाजी रहा है, जो इनके स्लोअर वंस रहे हैं वो खासकर कारगर साबित होते हुए दिखे और वैभव अरोड़ा अगर शुरुआत में स्विंग प्राप्त हुआ तो वहां पर वो विकेट निकाल कर देंगे। तो ये इनके तीन गेंदबाज हो गए। स्पिन गेंदबाजी की बात करें तो varunchakravarthy और sunilnarine इनके स्पिन गेंदबाज हो गए। तो ये इनकी गेंदबाजी विभाग हो गई। अब आते हैं, बात कर लेते हैं बल्लेबाजी विभाग में कौन कहां कहां किस पोजीशन पे उतरेगा। तो देखिए भैया, ओपन करते हुए एज डिस्कस सुनील नरेन और रहमानुल्लाह गुरबाज ही उतरने वाले हैं, क्योंकि Gurbaz like to like replacement है, डायरेक्ट फिल सॉल्ट की जो स्वैप करेंगे और बहुत कुछ छेड़खानी फिर इनको बैटिंग पोजीशन के साथ नहीं करना पड़ेगा। यानी वेंकटेश अय्यर नंबर तीन पर खेलेंगे, बहुत नीचे भी नहीं खेलेंगे। फिर बात करें shreyasiyer तो नंबर चार पे, नीतीश राणा नंबर पांच पे, यानी बहुत ज्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है और वही चाहती भी टीम है कि बहुत बैलेंस को न गड़बड़ाया जाए, तो ये बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, गुरबाज आएंगे। हालांकि गुरबाज का हालिया प्रदर्शन, हालिया फॉर्म कॉज ऑफ कंसर्न है, पिछले दो महीने से एक भी मुकाबला नहीं खेला हुआ है, तो डायरेक्ट प्लेऑफ में इनका बल्ला बोलेगा कि नहीं बोलेगा, ये कॉज ऑफ कंसर्न रहेगा, ये बैकफायर भी कर सकता है KKR के लिए। वहीं अगर बात करें फिर उसके बाद according to the batting, according to the match situation चीजें चलेंगी। रिंकू आएंगे कि रसेल आएंगे, ये डिपेंड करेगा कि क्या परिस्थिति है। मानकर चलते हैं आंद्रे रसेल ऊपर आएंगे, फिर उसके बाद RinkuSingh आएंगे, फिर उसके बाद रमनदीप सिंह का बल्ला बोलेगा। रमनदीप सिंह आखिरी में ही आएंगे और बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी की है रमनदीप सिंह ने। रमनदीप सिंह जो आठ गेंदों पर तीस रन, आठ गेंदों पर चौबीस रन बनाकर जा रहे हैं, वो बहुत इंपैक्ट छोड़कर जा रहा है KKR के लिए। मास्टर स्ट्रोक गंभीर का साबित हुआ इस संस्करण में रमनदीप सिंह को खिलाना, वो भी लगातार खिलाना, लगातार बैक करना। बहुत मुकाबले अपने दम पर, अपनी बल्लेबाजी के दम पर इंपैक्ट जो छोड़ा रमनदीप सिंह ने, उसके दम पर भैया ये मुकाबले जिताए। तो ये KKR की मजबूत बारह है।
इस प्लेइंग बारह की बात करें तो इसमें पूरा दमखम है कि SRH को टक्कर देने वाली है। लाइक टू लाइक बल्लेबाजी है। वहां पर रहमानुल्लाह गुरबाज, SunilNarine के रूप में एक हिटर मौजूद हैं, जिस तरीके से AbhishekSharma और TravisHead के रूप में SRH में मौजूद हैं। फिर उसके बाद KKR के पास एडवांटेज क्या है, इनके पास नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर और shreyasiyer के रूप में एक सुदृढ़ मिडिल ऑर्डर मौजूद है, जो स्पिन को भी उतना बेहतर ढंग से खेलती है जितना पेस को बेहतर ढंग से खेलती है। यानी ये जो एडवांटेज है। फिर फिनिशर में वहां पर Russell और रिंकू, रमनदीप सिंह का तूफान नजर आएगा। यानी बहुत ही गहराई है बल्लेबाजी विभाग में। सिर्फ और सिर्फ रहमानुल्लाह कॉज ऑफ कंसर्न है। उनका बल्ला बोला तो ठीक, नहीं बोला तो इनके पास बहुत विकल्प मौजूद हैं, बहुत टेंशन लेने वाली बात नहीं है, क्योंकि इनके पास Russell हैं, रिंकू हैं, रमनदीप सिंह जैसे बेहतरीन फिनिशर मौजूद हैं जो कि SRH टीम में नहीं मौजूद हैं। SRH टीम में एक दो खिलाड़ियों के ऊपर निर्भरता है, यहां पे ऐसी कोई बात नहीं है। यहां पे हर एक खिलाड़ी दमखम रखता अपने अपने दम पर मैच जिताने का। मैच विजेता खिलाड़ी KKR में भरे पड़े हैं, खासकर बल्लेबाजी विभाग में। गेंदबाजी विभाग भी रंगत में आती हुई दिख रही है। तेज गेंदबाजी विभाग इनका अब लय पकड़ा हुआ है। बात करें हर्षित राणा और मिचेल स्टार्क दोनों फॉर्म में आते हुए दिख रहे हैं। वैभव अरोड़ा भी अच्छी खासी गेंदबाजी कर ले रहे हैं और स्पिन गेंदबाजी तो डिस्क्राइब करने की जरूरत नहीं है, इनसे बेहतर स्पिन गेंदबाजी हो ही नहीं सकता किसी का। तो ये बल्लेबाजी पोजीशन की बात करें उस हिसाब से KKR का प्लेइंग बारह देख सकते हैं। Gurbaz, SunilNarine, Venkatesh, shreyasiyer, Nitish Rana, Russell, Rinku, Ramandeep, Mitchell Starc, varunchakravarthy, Harshit Rana, Vaibhav Arora. Gurbaz एक सिर्फ कॉज ऑफ कंसर्न है, अदरवाइज इस खिलाड़ी में मैच विनर, इस टीम में मैच विनर खिलाड़ी भरे पड़े हैं और पूरा दमखम ये रखते हैं कि SRH को अहमदाबाद की पिच पर मात दे सके। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।